नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका स्वागत करता हूं और सीखने की कड़ी में हम इस समय राशियों से संबंधित विशेष जानकारी की एक विशेष श्रृंखला आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। आज हम द्वितीय राशि अर्थात तो दो नंबर की राशि वृष राशि का अध्ययन करने जा रहे हैं और वृष राशि के अध्ययन में हम सर्वप्रथम सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे और वह सामान्य जानकारी क्या-क्या होगी। वृष राशि के सामान्य जानकारी के अंतर्गत हम नक्षत्र एवं वृष राशि के प्रथम नामाक्षर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। वृष राशि कृतिका, रोहिणी एवं मृगशिरा इन तीन नक्षत्रों को मिलाकर के बनी हुई राशि है। कृतिका के द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ चरण, रोहिणी के चारों चरण एवं मृगशिरा के प्रथम एवं द्वितीय चरण, इस तरह से नौ चरणों को मिलाकर के, नक्षत्रों के नौ चरणों को मिलाकर के वृष राशि का निर्माण होता है। कृतिका नक्षत्र का प्रथम चरण मेष राशि की ओर चला गया है और बचा हुआ तीन चरण वृष राशि की ओर आया है। अब इसके बाद हम वृष राशि के जातकों के प्रथम नामाक्षर के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। ये प्रथम नामाक्षर भी नक्षत्रों के चरण के अनुसार निर्धारित होते हैं, तो आइए ये भी देख लेते हैं। वृष राशि के जातकों के ई, उ, ए, ओ, वा, वी, वु, वे, वो, इन नौ अक्षरों से वृष राशि के जातकों का नाम प्रारंभ होता है। राशि स्वामी अर्थात वृष राशि के स्वामी है शुक्रदेव अर्थात शुक्र ग्रह, ग्रह देवता महालक्ष्मी, तत्व पृथ्वी अर्थात वृष राशि पृथ्वी प्रधान राशि है। भाग्यांक दो, चार, छः, ग्यारह, बीस, उनतीस, सैंतीस, सैंतालीस और छप्पन। राशि चिन्ह बैल, आप नाम से ही जान रहे हैं वृष अर्थात बैल, इसलिए राशि चिन्ह भी बैल है। शुभ दिन शुक्रवार, शुभ रंग नीला, गुलाबी, हरा। मित्र राशि कन्या, मकर। शत्रु राशि मेष, तुला, मीन। विवाह व भागीदारी अर्थात लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर वृश्चिक राशि। शुभ रत्न हीरा। संज्ञक अचर अर्थात ये चलने फिरने वाली राशि नहीं है, एक जगह स्थिर रहने वाली राशि है। राशि दिशा दक्षिण अर्थात वृष राशि दक्षिण दिशा की राशि है। वास स्थान, जैसा कि राशि चिन्ह और नाम दोनों से पता चल रहा है कि वृष या बैल, बैल आप समझ ही रहे हैं बैल कहाँ हो सकता है। खेत, गौचर भूमि, पहाड़ पर, कुश्ती या दंगल की जगह एवं जहाँ झगड़ा हो रहा हो। बैल है तो खेत में ही रहेगा, गौचर भूमि पर ही रहेगा जहाँ पर चारागाह हो, पहाड़ पर भी ये चरते घूमते रहेंगे। और बैलों को यदि आप झगड़ा करते देखे होंगे, लड़ते देखे होंगे तो बहुत ही खतरनाक तरीके से ये लड़ते हैं, इसलिए कुश्ती या दंगल की जगह पर भी इनकी उपस्थिति होती है और जहाँ झगड़ा हो रहा हो वहाँ पर भी इनकी उपस्थिति पाई जाती है, क्योंकि बैल एक दूसरे से बहुत खतरनाक तरीके से बैर रखते हैं।
सामान्य जानकारी के पश्चात अब हम वृष राशि के जातकों की कुछ विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं और वह विशिष्ट जानकारी 11 बिंदुओं पर आधारित होगी। और सबसे पहला बिंदु है जीवन शैली, और जीवन शैली को भी हम तीन भागों में विभाजित करके आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं। जीवन शैली के पहले भाग में हम शारीरिक गठन का अध्ययन करेंगे। शारीरिक गठन अर्थात जातक का रंग, रूप, कद काठी कैसा होगा। तो वृष राशि के जातक बहुत ही सुंदर होते हैं और इनका चेहरा एवं होठ बहुत ही प्रभावशाली होता है। बहुत ही प्रभावशाली चेहरे एवं होठ वाले होते हैं। वृष राशि के जातकों की नाक गोल होती है, घने बाल होते हैं, इनका शरीर बहुत ही सुगठित होता है, गोरा होता है एवं इनका कद मध्यम होता है, न तो बहुत लंबे होते हैं और न ही बहुत छोटे होते हैं। वृष राशि के जातकों की आंखें गोल होती हैं, बड़ी होती हैं एवं चमकदार होती हैं, अर्थात यूं कहें कि इनकी आंखें भी बहुत सुंदर होती हैं। वृष राशि के जातक सुंदर वर्ण एवं आकर्षक व्यक्तित्व वाले होते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता ही चुका हूँ कि प्रभावशाली चेहरा होता है इनका, और प्रभावशाली चेहरा होने के कारण आकर्षक व्यक्तित्व तो होगा ही होगा। जीवन शैली का दूसरा भाग है स्वभाव एवं आदतें। वृष राशि के जातक बहुत ही विश्वसनीय होते हैं, परिश्रमी, बहुत ही कठिन मेहनती होते हैं, हंसमुख होते हैं, सदैव खुद भी हंसते हैं और दूसरों को भी हंसाते रहते हैं, व्यवहार कुशल होते हैं, इनके व्यवहार से कभी कोई व्यक्ति दुखी नहीं होता है, धीर होते हैं, गंभीर होते हैं, शांत स्वभाव के होते हैं, स्वावलंबी होते हैं, अपना काम खुद करना पसंद करते हैं, उच्च अभिलाषी होते हैं, मधुर भाषी होते हैं, इनकी बोली में मिठास होता है, दृढ़ स्वभाव वाले होते हैं एवं सौम्य प्रकृति वाले होते हैं, अर्थात सीधे साधे सच्चे इंसान होते हैं, उदार होते हैं, बहुत ही कृपालु होते हैं, प्रसन्नचित्त रहते हैं। यहाँ पर मैं बताया कि हंसमुख होते हैं, हंसमुख व्यक्ति प्रसन्नचित्त ही होता है एवं प्रभावशाली व्यक्तित्व के धनी होते हैं। चेहरा जब प्रभावशाली है तो इनका व्यक्तित्व भी प्रभावशाली ही होगा। घर एवं ऑफिस को सदैव सजा करके रखते हैं। आप इनके घर जाएं चाहे ऑफिस जाएं, कभी भी इनका सामान इधर उधर बिखरा हुआ नहीं मिलेगा। विपरीत लिंगी से मैत्री के लिए विशेष आकांक्षी होते हैं। यह विपरीत लिंगी अर्थात यदि महिला है तो पुरुष के प्रति और पुरुष है तो महिला के प्रति मैत्री के लिए विशेष आकांक्षी होते हैं, उनसे मित्रता करना चाहते हैं। भौतिक सुख एवं ऐश्वर्य के साधनों में निरंतर वृद्धि करने के लिए प्रयासरत रहते हैं और इसके लिए कठोर परिश्रम भी करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि शुक्रदेव इनके स्वामी हैं और शुक्र भौतिक विलासिता के कारक ग्रह हैं, तो भौतिक सुख सुविधाओं को जुटाने के लिए वृष राशि के जातक सदैव प्रयासरत रहते हैं। इनको लगता है कि कितने सारे भौतिक सुख सुविधाओं के सामान हमारे पास हों और इसके लिए कठोर परिश्रम भी करते हैं। इसके लिए चाहे जितनी दूर तक इनको परिश्रम करना पड़े, ये परिश्रम से पीछे नहीं हटते हैं, जिससे कि इनको समस्त भौतिक सुख सुविधाएं मिलती रहें। अपनी इच्छा अनुसार ही काम करना पसंद करते हैं। वृष राशि के जातकों में यह विशेष गुण होता है कि ये अपनी इच्छा अनुसार ही काम करना पसंद करते हैं। यदि कोई इनके काम में दखलंदाजी करता है तो इनको बिल्कुल पसंद नहीं आता है। कठिन परिस्थितियों में भी अपना काम निकालने में सक्षम होते हैं। यदि वृष राशि के जातकों के सामने कोई प्रतिकूल परिस्थिति भी आ जाए तो भी यह अपना काम निकाल लेने में सक्षम होते हैं, डटकर उस प्रतिकूल परिस्थिति का सामना भी कर लेते हैं।
किसी को छूकर बात करने की आदत। वृष राशि के जातक किसी को भी इस तरह से छू करके बात करना पसंद करते हैं। कभी भी बात करते आप इनको देखेंगे तो ऐसा ये सामने वाले को छूते रहते हैं। अपने नाम को दूर तक फैलाने का प्रयास करते हैं। वृष राशि के जातक सदैव अपनी उपलब्धि को, अपनी ख्याति को अपने तक सीमित रखना नहीं चाहते हैं। ये चाहते हैं कि मेरी ख्याति, मेरा नाम दूर दूर तक फैले, लोग मुझे दूर दूर तक जानें। भौतिक सुखों से सदैव घिरे होते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता ही दिया था कि भौतिक सुख सुविधाओं के लिए निरंतर प्रयासरत रहते हैं और जब प्रयासरत हैं तो सीधी सी बात है कि भौतिक सुख सुविधाओं से ये घिरे ही होते हैं या घिरे रहेंगे ही। जीवन शैली के अंतर्गत खान पान। वृष राशि के जातक खाने के बहुत शौकीन होते हैं, लेकिन इनको समय के साथ थायराइड की प्रॉब्लम चालू हो जाता है, थायराइड की बीमारी इनको घेरने लगती है, इसलिए इनको ऐसे भोजन लेने चाहिए जो थायराइड के लिए लाभदायक हों। वृष राशि के जातक चॉकलेट एवं मीठा के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं, लेकिन इनका सेवन वृष राशि के जातकों के लिए हानिकारक हो सकता है, अर्थात इसे कम सेवन करना चाहिए, कम खाना चाहिए, अन्यथा इनका मोटापा बढ़ सकता है, शुगर बढ़ सकता है, ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है। वृष राशि के जातकों को सोयाबीन एवं दाल अधिक मात्रा में खाना चाहिए, अर्थात प्रोटीन युक्त भोजन सदैव लेना चाहिए। मित्र एवं परिवार, अर्थात वृष राशि के जातकों का इनके मित्रों एवं परिवारजनों के साथ कैसा बर्ताव रहेगा? तो वृष राशि के जातक परिवार को पूरा ध्यान देते हैं, परिवार के साथ समय भी बिताते हैं, परिवार से सदैव जुड़े रहना पसंद करते हैं, ये अलग थलग रहना पसंद नहीं करते हैं। चूँकि ये स्थिर राशि भी है, अचल राशि भी है, इसलिए एक जगह रहते हुए परिवार के साथ रहना इनको पसंद है। परिवारजनों एवं संबंधियों से बेहद प्रेम करते हुए उनके प्रति समर्पण की भावना भी रखते हैं, सदैव परिवारजनों एवं संबंधियों के लिए समर्पित रहते हैं। वृष राशि के जातक मजाकिया होते हैं, बहुत मजाक करते हैं। वृष राशि के जातक अपनी बुद्धि के उपयोग से परिवार में सदैव ऐसा माहौल बना करके रखते हैं कि कभी झगड़े की नौबत ही नहीं आती। ये माहौल में ऐसा हंसी मजाक करते हुए माहौल को क्रिएट करके रखते हैं कि लोग एक दूसरे से खुश रहते हैं, एक दूसरे से प्रसन्न रहते हैं और कभी झगड़ा ही नहीं होता। और यदि कभी झगड़े की नौबत आ भी गई तो ये अपनी बुद्धिमत्ता से, अपनी कुशलता से उस झगड़े को ऐसे ही चुटकी में शांत कर देते हैं कि जैसे कभी कुछ हुआ ही नहीं हो। बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। वृष राशि के जातकों को बच्चों से बहुत ज़्यादा प्रेम होता है। परिवार के समारोह में बराबर का हिस्सा लेते हैं। सदैव परिवार में यदि कोई कार्यक्रम हो रहा है, कोई समारोह होता है, उसमें बराबर का हिस्सा लेंगे और सदैव अगुवाई का काम संभालने का प्रयास करते हैं। मित्रों के बीच आदर्श होते हैं, मित्रों के लिए सहयोगी होते हैं, सदैव अपने मित्रों के लिए सहयोग प्रदान करते हैं। यदि मित्र के ऊपर कभी कोई समस्या आ गई तो उसके सहयोग के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। इसलिए मित्रों के बीच में ये आदर्श की भूमिका में होते हैं, आदर्श बनकर रहते हैं। प्रेम व संभोग। वृष राशि के जातक बहुत कामुक होते हैं, इनमें कामोत्तेजना बहुत ज़्यादा होता है और ये स्पर्श के सहारे काम निकालने में माहिर होते हैं।
यह मुंह से न बोल करके अपने जीवन साथी को स्पर्श के सहारे उत्तेजित करते हैं और अपना काम निकालते हैं। ऐसा जीवन साथी चुनते हैं जो इनके साथ मेल जोल बना सके, अर्थात यह खुद कामुक होते हैं और कामुक जीवन साथी भी खोजते हैं। यदि बेमेल जोड़ी मिल गई, बेमेल जीवन साथी मिल गया तो इनको पसंद नहीं आता है, बेमेल जोड़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। सुंदर जीवन साथी की तलाश करते हैं। चूँकि शुक्र इनके स्वामी हैं और शुक्र सुंदरता के कारक ग्रह हैं, इसलिए सुंदर जीवन साथी की तलाश वृष राशि को होती है। प्यार और सेक्स बहुत आसानी से प्राप्त करने की कला होती है। वृष राशि के जातक सुंदर तो होते ही हैं और ये किसी को भी अपने प्रेम जाल में फंसाने में बहुत ही माहिर होते हैं और सेक्स के लिए उनको राजी करना भी इनके लिए बहुत ही छोटी बात होती है, अद्भुत कला होती है। जीवन साथी को अक्सर उपहार भी देते हैं। किसी त्यौहार या किसी विशेष अवसर का इंतजार न करते हुए यह कभी भी अपने जीवन साथी को उपहार देते रहते हैं। भविष्य और धन, अर्थात वृष राशि के जातकों का करियर कैसा होगा। स्थिर एवं कठोर परिश्रमी। वृष राशि अचल राशि है, इसलिए वृष राशि के जातक भी स्थिर होते हैं। एक जगह रह करके कठोर परिश्रम करके अपने आप को कुछ साबित करना चाहते हैं, अपने आप को बनाना चाहते हैं। किसी काम को हाथ में ले लेते हैं तो सफलतापूर्वक काम करके ही दम लेते हैं। ये जब भी यह कोई काम अपने हाथ में लेते हैं या किसी काम की शुरुआत करते हैं तो जब तक उस काम को सफलतापूर्वक पूरा नहीं कर देते हैं उसमें वे जूझे रहते हैं। जब तक उस काम को पूरा नहीं कर लेते हैं तब तक ये दम नहीं लेने वाले हैं। वृष राशि के जातक पैसों के प्रबंधन एवं बचत में कुशलता रखते हैं। इनके पास पैसा बचाने की कला होती है और कम से कम पैसे में अधिक से अधिक वस्तुओं को खरीदने और कम से कम पैसे में घर परिवार का गुजारा करने की बहुत ही अच्छी कुशलता एवं अच्छी कला होती है। कृषि से संबंधित कार्य में विशेष सफलता होती है। चूँकि वृष राशि और बैल का प्रतीक, बैल कृषि से संबंधित कार्य ही करता है, इसलिए कृषि से संबंधित कार्य में वृष राशि के जातकों को विशेष सफलता प्राप्त होती है। वृष राशि के जातकों की कुंडली में यदि चंद्रमा और बुध की स्थिति अच्छी है, शुभ है, तो वृष राशि के जातक कॉमर्स, गणित, बैंकिंग, एक्टिंग, वस्त्र उद्योग एवं क्रय विक्रय में अपार सफलता हासिल करते हैं। धन कमाने में तो ये भाग्यवान होते हैं, भाग्य इनका साथ देता है और ये धन अपार मात्रा में कमाते हैं, इसलिए धन कमाने में ये भाग्यवान होते हैं। गुण, वृष राशि के जातक विश्वसनीय होते हैं, कभी किसी को धोखा नहीं देते हैं, धैर्यवान होते हैं, व्यवहारिक होते हैं, इनकी व्यवहारिकता में कोई कमी नहीं होती है, समर्पित होते हैं, सदैव मित्र एवं परिवारों के लिए समर्पण की भावना रखते हैं, जिम्मेदार होते हैं, कभी लापरवाही नहीं करते हैं किसी भी काम में, और स्थिर होते हैं। चूँकि यह अचल राशि है इसलिए इनका स्वभाव भी और इनका गुण भी स्थिर होता है। अवगुण, वृष राशि के जातकों में कुछ अवगुण भी होता है, जैसे कि ये बहुत जिद्दी होते हैं, अपनी जिद में आ गए तो फिर किसी की बात ही नहीं सुनते हैं। कहीं भी अपना हक जताना, कहीं पर भी अपना हक जताने लगते हैं और वहाँ पर अपना अधिकार घोषित करने का प्रयास करते हैं। किसी भी चीज़ में अटल हो जाना, कोई बात बोल दिए भले ही गलत बात क्यों ना हो, अगर ये अटक गए तो फिर वहीं पर अटक के रह जाते हैं, अटल हो जाते हैं। बिगड़ने पर अड़ियल हो जाना, तो वैसे तो इनको गुस्सा नहीं आता और जब गुस्सा आ जाता है तो फिर अड़ियल हो जाते हैं, किसी की नहीं सुनते, इनको मना पाना बड़ा मुश्किल जाता है। अधिक नींद लेना, अर्थात इनको सोने की आदत होती है, ज़्यादा सोते हैं और कुछ अपवाद स्वरूप आलसी भी होते हैं। वैसे तो वृष राशि के जातक कठोर परिश्रमी होते हैं, लेकिन अपवाद स्वरूप कुछ लोग आलसी भी होते हैं। सौंदर्य, वृष राशि के जातकों की सुंदरता एवं उनके फैशन की बात करें तो वृष राशि के जातकों की त्वचा कोमल होती है, चाहे लड़के हों या लड़कियां, दोनों की त्वचाएं कोमल होती हैं। लड़कों पर नीला एवं हरा तथा लड़कियों पर गुलाबी रंग खिलता है। यदि लड़के हैं तो नीला या हरा कपड़ा पहने तो उनके ऊपर बहुत जचेगा और लड़कियां हैं तो गुलाबी रंग का कपड़ा इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा खिलता है। साथ ही चाहे वे लड़का हो या लड़की हो, फूलों के प्रिंट वाले कपड़े पसंद करते हैं और सदैव ये महंगे कपड़े ही पसंद करते हैं या महंगे कपड़े ही खरीद करके लाते हैं, सस्ते कपड़े इनको पसंद नहीं आते हैं। और सदैव अपने कपड़ों का ध्यान रखते हैं, कभी गंदा नहीं होने देते हैं, सदैव धुला हुआ और प्रेस किया हुआ ही कपड़ा है पहनना पसंद करते हैं। पसंद, वृष राशि के जातकों को बागवानी पसंद है, पाक कला भी पसंद है, अर्थात रसोई में जाकर के खाना पकाना और खिलाना, ये दोनों काम इनको पसंद है। इसके बाद की जो चीज़ें हैं ये शुक्रदेव से प्रभावित चीज़ें हैं, जैसा कि शुक्रदेव लव, रोमांस, सौंदर्य, प्रेम, संगीत, साहित्य के कारक हैं, तो इसलिए इनको अर्थात वृष राशि के जातकों को रोमांस भी पसंद है, ये सौंदर्य प्रेमी भी होते हैं, इनको सुंदरता भी पसंद है, सौंदर्य भी इनको पसंद आता है। संगीत एवं साहित्य में भी विशेष रुचि रखते हैं, अर्थात संगीत और साहित्य भी इनको पसंद है। नापसंद, वृष राशि के जातकों को कोई भी अचानक परिवर्तन पसंद नहीं आता है, चाहे वो कोई कार्यक्रम हो या कोई काम ही क्यों ना हो। अगर उस काम में या उस कार्यक्रम में कोई अचानक परिवर्तन कर दिया जाए, पहले बनाई हुई रूपरेखा को परिवर्तित कर दी जाए, तो इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आता है। जटिलता बिल्कुल भी पसंद नहीं है, चाहे वो कोई कार्यक्रम हो या कोई काम हो, अगर उसमें कोई जटिलता है तो इनको पसंद नहीं आता है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जटिलता से दूर नहीं भागते हैं, पीठ पी दिखाकर भागने की इनकी कला नहीं होती है। उस जटिलता से भी, उस कठिन घड़ी से भी, उस मुश्किल से भी डट कर लड़ने की क्षमता होती है और खड़े होकर के लड़ते हैं। वृष राशि के जातकों को सिंथेटिक कपड़े बिल्कुल पसंद नहीं आते, सदैव सूती या कॉटन के कपड़े ही पसंद करते हैं। किसी की भी रोक टोक पसंद नहीं करते हैं। वृष राशि के जातक जो करते हैं अपनी मर्जी से करते हैं, अगर इनको कोई उनके काम में रोक टोक करे तो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है।
संबंधित रोग। वृष राशि के जातक वैसे तो स्वस्थ रहते हैं, लेकिन कभी-कभी सर्दी, जुकाम या गले की छोटी-मोटी बीमारी या कोई छोटा-मोटा इन्फेक्शन हो सकता है। बाकी ये ओवरऑल पूरी लाइफ अपने पूरी ज़िंदगी में स्वस्थ बने रहते हैं। भाग्योदय वर्ष वृष राशि के जातकों के लिए 28, 36, 42 एवं 48वां वर्ष भाग्योदय का वर्ष होता है। इन वर्षों में वृष राशि के जातकों के लिए भाग्योदय हो सकता है। आपने वृष राशि से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त की और इस श्रृंखला में, इस कड़ी में मैं सभी बारह राशियों की जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। और आप इस जानकारी को प्राप्त करने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन को भी ऑन करना ना भूलें। यदि घंटी के बटन को आप ऑन नहीं करते हैं तो यूट्यूब के पेट में दर्द होने लगेगा और वो क्या करेगा, कुछ भी नहीं करेगा, आपके पास मैसेज भी नहीं भेजेगा कि वीडियो अपलोड हो चुका है। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। बम बम भोले, ओम नमः शिवाय। धन्यवाद।